जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और हमारी पॉपुलेशन ज्योग्राफी की सीरीज चल रही थी, उसमें एक क्लास और बची हुई है जो हम आगे पढ़ लेंगे, क्योंकि अब केवल रटने रटने का कंटेंट है वहाँ पर, जो बाकी आप पीडीएफ से भी पढ़ सकते हो उसको एज कैसे, क्योंकि वहाँ पर समझाने का कुछ है ही नहीं। आज यहाँ पर हम बात करने वाले इंडियन ज्योग्राफी के प्रीवियस ईयर पेपर के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं, वो हम यहाँ पर सोल्व करने वाले हैं। और प्यारे साथियों, 2010 से लेकर 2022 तक जितने भी यूजीसी नेट के पेपर हुए हैं, उनकी जो ज्योग्राफी के पेपर है उनकी मेरी खुद की बुक आ रही है। लगभग 1 जुलाई को बुक मार्केट में आ जाएगी। प्यारे साथियों, आपको फ्लिपकार्ट, अमेजन इनके ऊपर मिल जाएगी। और ये वाली जो मैं आपको क्वेश्चन सोल्व करवाने वाला हूँ, ये बिल्कुल एज इट इज बुक का ही कंटेंट है। ये वाली जो पीडीएफ है इसी को मैंने एज इट इज टाइपिंग के लिए भेज रखा है, ये कि यही आपको वहां पर बुक में पढ़ने को मिलेगा। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि हमारा बुक का लेवल भी क्या रहने वाला है, कितना शानदार डिस्क्रिप्शन है। और एक सबसे महत्वपूर्ण बात बता देता हूं प्यारे साथियों, इंडिया ज्योग्राफी मैं आपको इसी तरीके से कंप्लीट करवाऊंगा। अब जो भी टाइम बचा हुआ है इसमें हम रेगुलर इसी तरीके से क्वेश्चन सोल्व करेंगे। आप बताओ कि किस यूनिट को हम सबसे पहले सोल्व करें। रेगुलर एक एक यूनिट, एक एक यूनिट, एक एक यूनिट इस तरीके से हम सोल्व करेंगे। और इंडिया ज्योग्राफी के ऑलमोस्ट 90% क्वेश्चन हमारे इन्हीं पीडीएफ से आएंगे, तो वो मैं आपको शेयर कर दूंगा। तो अब हम शुरुआत करते हैं। भारत में मृदा विस्तार का सही अवरोही क्रम क्या है? भारत में जो मृदा विस्तार है उसका अवरोही क्रम पूछ रहा है ये कि भारत में मृदा विस्तार का अवरोही क्रम क्या है। अवरोही क्रम का मतलब है घटता क्रम पूछ रहा है ये, ठीक है। सबसे पहले जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लेटेराइट, जलोढ़ लाल काली लेटेराइट, लाल लेटेराइट काली जलोढ़, लाल काली लेटेराइट जलोढ़। बताओ भारत में मृदा विस्तार का अवरोही सही क्रम क्या है? घटते हुए क्रम में बताना है कि सबसे ज्यादा मिट्टी कौन सी, उससे कम कौन सी, उससे कम कौन सी, उससे कम कौन सी है। और प्यारे साथियों, ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये दिसंबर 2011 के पेपर में आया हुआ था, सेकंड पेपर में। पहले दो पेपर होते थे सब्जेक्ट के, एक सेकंड पेपर एक थर्ड पेपर, तो सेकंड पेपर का ये क्वेश्चन था और हमने इसका डिस्क्रिप्शन तैयार किया। देखो, भारत में मृदा विस्तार का अवरोही क्रम ये दो तरीके से बनता है, ठीक है। यहां पर कंफ्यूजन भी बनता है प्यारे साथियों। अब दो तरीके से कैसे बनता है, देखो, भारत में मृदा विस्तार का अवरोही क्रम सबसे ज्यादा जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, उससे कम पाली पाई जाती है लाल पीली मिट्टी, इससे कम काली मिट्टी, इससे कम लेटराइट मिट्टी, इससे कम पर्वतीय मिट्टी, उससे कम शुष्क या मरुस्थलीय मिट्टी, इससे कम लवणीय मिट्टी या क्षारीय मिट्टी, और इससे कम प्यारे साथियों पिट मिट्टी, ठीक है। तो यह है मृदाओं का अवरोही क्रम। दूसरी साइड हम देखें वही भारत में मृदाओं का विस्तार अवरोही क्रम में सबसे ज्यादा जलोढ़ मिट्टी, इससे कम काली मिट्टी, इससे कम लाल मिट्टी, इससे कम लेटराइट मिट्टी, इससे कम पर्वतीय मिट्टी, इससे कम शुष्क या मरुस्थलीय मृदा, इससे कम लवणीय या क्षारीय मृदा और सबसे कम पित्त मृदा। अब देखो दोनों में कितना अंतर है, यहाँ पर लाल पीली मिट्टी है और यहाँ पर केवल लाल मिट्टी है। तो यदि केवल लाल मिट्टी आती है तो का, लाल मिट्टी का जो विस्तार है वो काली मिट्टी की तुलना में कम है, और यदि लाल पीली मिट्टी आती है तो लाल पीली मिट्टी का जो विस्तार है प्यारे साथियों काली मिट्टी की तुलना में ज्यादा है। आ गया समझ में? अब हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। 2001 में भारत के राज्यों में घटते क्रम में जनसंख्या घनत्व में निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम है? यहाँ पर जनसंख्या घनत्व का घटता हुआ क्रम पूछा है और 2001 के अकॉर्डिंग पूछा है ये। अब हम 2001 के अकॉर्डिंग नहीं 2011 के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। 2021 के अभी तक पॉपुलेशन के डाटा नहीं आए, केवल यही पता चला है कि भारत ने जनसंख्या में चाइना को पीछे छोड़ दिया है। अभी तक यह भी नहीं पता चला कि फिलहाल में भारत में कितने पुरुष और कितनी महिलाएं हैं, ठीक है ना। अभी फिक्स घनत्व के बारे में पता चला, मतलब 2021 के अभी पॉपुलेशन के डाटा नहीं आए, तो अब भी हमें केवल 2011 के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है। तो अब मैं आपको देखो याद करवाता हूँ, ये दिसंबर 2011 का एक पेपर है, उसमें एक क्वेश्चन आया था, वो है ये। सर्वाधिक घनत्व वाले राज्य अवरोही क्रम में सबसे ज्यादा घनत्व बिहार का 1106 है, इससे कम पश्चिमी बंगाल का 1008 है, इससे कम केरल का 860 है, इससे कम यूपी का आठ सौ उनतीस है, इससे कम हरियाणा का 573 है। अब हम बात करें न्यूनतम घनत्व वाले राज्य आरोही क्रम में सबसे कम घनत्व प्यारे साथियों अरुणाचल प्रदेश का 17 है, इससे ज्यादा मिजोरम का 52 है, इससे ज्यादा सिक्किम का 86 है, सिक्किम से ज्यादा मणिपुर का 115, मणिपुर से ज्यादा नागालैंड का 119। तो ये है न्यूनतम घनत्व वाले राज्य आरोही क्रम में। अब हम बात करते हैं केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में। सर्वाधिक घनत्व वाले केंद्र शासित प्रदेश जो कि अवरोही क्रम में, तो प्यारे साथियों सबसे ज्यादा घनत्व है दिल्ली का 11,320, दिल्ली से कम है चंडीगढ़ का बानवे सौ अट्ठावन, चंडीगढ़ से कम है पुडुचेरी का पच्चीस सौ सैंतालीस है। सबसे कम घनत्व वाले संघ शासित प्रदेश की बात करें तो प्यारे साथियों वो है अंडमान निकोबार, जिसका केवल 46 है घनत्व। ये सारे सारे डेटा याद कर ले, यहीं से क्वेश्चन बनता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत में कोयले के द्वारा विद्युत उत्पादन का प्रतिशत क्या है? भारत में कोयले के द्वारा विद्युत उत्पादन का प्रतिशत क्या है? जून 2011 में क्वेश्चन आया था, ये सेकंड पेपर का क्वेश्चन है। और अब बताओ इसका आंसर क्या हो सकता है सही।
देखो प्यारे साथियों, भारत में विद्युत उत्पादन में विभिन्न स्रोतों की मौजूद स्थिति का वर्णन निम्नतम है। देखो भारत में जो फिलहाल में विद्युत उत्पादन किया जा रहा है उसका क्रम देखते हैं। प्यारे साथियों, भारत में अड़सठ पॉइंट चौदह परसेंट बिजली है जो थर्मल बिजली से पैदा की जाती है, ठीक है। जो थर्मल बिजली है वो अड़सठ पॉइंट चौदह परसेंट है। सौ परसेंट विद्युत का अड़सठ पॉइंट चौदह परसेंट जो विद्युत है वो थर्मल बिजली होती है, थर्मल के द्वारा पैदा की जाती है। अब ये जो थर्मल बिजली है ना, इसमें प्यारे साथियों अट्ठावन पॉइंट उनसठ परसेंट तो कोयले के द्वारा पैदा की जाती है, नौ पॉइंट जीरो दो परसेंट गैस के द्वारा पैदा की जाती है और जीरो पॉइंट तिरपन परसेंट तेल के द्वारा पैदा की जाती है। तो यदि क्वेश्चन बने कि सबसे ज्यादा विद्युत वर्तमान समय में भारत में सबसे ज्यादा विद्युत किससे पैदा की जाती है, तो कोयले के द्वारा की जाती है, ठीक है। कितनी? अट्ठावन पॉइंट उनसठ परसेंट पैदा की जाती है कोयले के द्वारा, ठीक है। और यदि ऑप्शन आते हैं थर्मल बिजली, जल विद्युत, परमाणु ऊर्जा, तो प्यारे साथियों ऑप्शन में होगा सही आंसर थर्मल विद्युत बिजली, ठीक है। जो सौ परसेंट है ना भाई, सौ परसेंट विद्युत उत्पादन है उसका अड़सठ पॉइंट चौदह परसेंट कौन सी है? थर्मल बिजली है। इस सौ परसेंट का अट्ठावन पॉइंट उनसठ परसेंट कोयले से है, इस सौ परसेंट का नौ पॉइंट दो परसेंट गैस के द्वारा है और इस सौ परसेंट का जीरो पॉइंट तिरपन परसेंट तेल के द्वारा है। अब हम बात करते हैं हाइड्रो पावर के द्वारा प्यारे साथियों सतहत्तर पॉइंट पचपन परसेंट बिजली पैदा की जाती है। परमाणु ऊर्जा के द्वारा प्यारे साथियों परमाणु के द्वारा दो पॉइंट बारह परसेंट बिजली पैदा की जाती है और ऊर्जा के जो नवीकरणीय स्रोत हैं उनके द्वारा बारह पॉइंट बीस परसेंट बिजली पैदा की जाती है। यह है फिलहाल में भारत में बिजली पैदा करने वाले स्रोतों की स्थिति। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है? नीचे दिए गए सही कूटों से अपना उत्तर चुनिए। भारतीय पठार की मिट्टी वाहित मिट्टी है। हिमालय क्षेत्र में नदियों ने काटकर जलोदय वेदिका बनाया है। तमिलनाडु, दक्षिणी कर्नाटक पठार तथा केरल में लाल मिट्टी है। भारत में पेट्रोलियम वाणिज्य ऊर्जा का प्रधान स्रोत है। अब बताओ प्यारे साथियों, इन चार स्टेटमेंटों में से कौन सा स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है? बताओ भाई लोगों, इन चारों स्टेटमेंटों में से कौन सा ठीक है? सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो प्यारे साथियों, ये चार ऑप्शन आपके सामने। ऑप्शन ए में पहला तीसरा है, ऑप्शन बी में पहला चौथा है, ऑप्शन सी में दूसरा तीसरा है, ऑप्शन डी में दूसरा और चौथा है। देखो इसमें जो पहला और तीसरा स्टेटमेंट है वो बिल्कुल ठीक है। भारतीय पठार की मिट्टी वाहित मिट्टी है, तमिलनाडु, दक्षिण कर्नाटक पठार और केरल में लाल मिट्टी पाई जाती है। देखो एनटीए ने यही आंसर माना है यहाँ पर, ठीक है, एनटीए के द्वारा यही आंसर माना गया था।
भारत अपनी जरूरत का 80 परसेंट तेल क्या करता है? आयात करता है। भारत अपनी जरूरत का 80 परसेंट तेल आयात करता है। भारत को तेल आपूर्ति करने वाले प्रमुख देश अवरोही क्रम में, प्यारे साथियों, भारत को तेल की सबसे ज्यादा आपूर्ति करता है इराक। इराक के बाद दूसरे नंबर पर है सऊदी अरब। सऊदी अरब के बाद में तीसरे नंबर पर है यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। चौथे नंबर पर है अमेरिका और पांचवें नंबर पर है नाइजीरिया। तो भारत को तेल की सबसे ज्यादा आपूर्ति कौन करता है? इराक करता है। इराक के बाद सऊदी अरब करता है। सऊदी अरब के बाद संयुक्त राष्ट्र अमेरिका करता है, संयुक्त अरब अमीरात करता है। ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात के बाद प्यारे साथियों संयुक्त राज्य अमेरिका करता है और संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद प्यारे साथियों नाइजीरिया करता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत शिखर सुमेलित नहीं है? बताओ, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत शिखर सुमेलित नहीं है? अनेमुडी, इसकी ऊंचाई उनतीस सौ छप्पन। नंगा पर्वत, इसकी ऊंचाई सतहत्तर सौ छप्पन। माउंट एवरेस्ट, इसकी ऊंचाई अट्ठासी सौ अड़तालीस। केटू, जिसको हम गाडविन आस्टिन बोलते हैं, काराकोरम पर्वत पर है ये, इसकी ऊंचाई छियासी सौ ग्यारह मीटर। तो बताओ यहाँ पर कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अब इस क्वेश्चन को देखते हैं प्यारे साथियों, दिसंबर 2010 में आया हुआ है ये क्वेश्चन और यहाँ पर नंगा पर्वत की जो ऊंचाई वो गलत बताई हुई है। अब हम देखते हैं सबसे पहले माउंट एवरेस्ट की जो ऊंचाई है वो प्यारे साथियों अट्ठासी सौ अड़तालीस मीटर है। केटू की जो ऊंचाई है वो छियासी सौ ग्यारह मीटर है। कंचनजंगा की ऊंचाई प्यारे साथियों पिचासी सौ छियासी मीटर है। नंदा देवी की ऊंचाई अठहत्तर सौ सोलह मीटर है। कामेट पर्वत की ऊंचाई सतहत्तर सौ छप्पन है। उसके बाद हम बात करते हैं अरमाकोंडा की 1680 मीटर ऊंचाई है जो कि पूर्वी घाट में है। बेलाडेला की जो ऊंचाई है वो प्यारे साथियों बारह सौ छिहत्तर मीटर है। पारसनाथ की ऊंचाई 1370 मीटर है। अनाई मुडी की ऊंचाई छब्बीस सौ पचानवे मीटर है जो कि पश्चिमी घाट में है। धूपगढ़ की ऊंचाई प्यारे साथियों 1350 मीटर है जो कि सतपुड़ा पर्वत पर है। कलसुबाई की ऊंचाई 1646 मीटर है जो कि पश्चिमी घाट पर है। गुरु शिखर की ऊंचाई सतहत्तर सौ, सॉरी, सत्रह सौ बाईस मीटर है। गुरु शिखर की जो ऊंचाई है वो 1722 मीटर है जो कि अरावली पर्वत पर है। दोदा बेटा की जो ऊंचाई है वो छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है जो कि नीलगिरी पर्वत पर है। और नंदा देवी की जो ऊंचाई है वो अठहत्तर सौ सोलह मीटर है। कितनी है? अठहत्तर सौ सोलह मीटर। तो ये भारत के, ये भारत के कुछ प्रमुख प्रसिद्ध ऐसी पर्वत चोटियां हैं जिनकी ऊंचाई से संबंधित क्वेश्चन बनता रहता है। बाकी भारत में तो बहुत सारी पर्वत चोटियां हैं, सभी की ऊंचाई थोड़ी ना याद करेंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे। ये महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पर्वत चोटियां हैं जिनकी ऊंचाई से संबंधित क्वेश्चन बनता रहता है।
अब अगला क्वेश्चन है, इनको सुमेलित करना है, आपको मिलान करना है। एक साइड नदियों का नाम है और दूसरी साइड उन पर स्थित बांधों का नाम है। दामोदर है, महानदी है, चंबल है और सतलज है, पोंग है, कोनार है, नारज है और गांधी सागर है। अब आपको मिलान करना है कि कौन सा बांध कौन सी नदी पर स्थित है। ये वाला जो क्वेश्चन है प्यारे साथियों दिसंबर 2010 में आया हुआ है। अब हम एक एक करके पढ़ते हैं इनको। देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं श्री सलेम के बारे में। जो श्री सलेम बांध है वो कृष्णा नदी पर है आंध्र प्रदेश में। गुजरात में प्यारे साथियों उकाई बांध है ताप्ती नदी पर, दांतीवाड़ा बांध है बनास नदी पर। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो नाथपा झाकरी जो बांध है वो सतलज नदी पर है, पडोह बांध है जो व्यास नदी पर है। अब हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में प्यारे साथियों जो उरी बांध है वो झेलम नदी पर है। झारखंड में मैथन बांध बराकर नदी पर है, पंचेत बांध दामोदर नदी पर है। उसके बाद हम बात करते हैं प्यारे साथियों कर्नाटक के बारे में। कर्नाटक में तुंगभद्रा बांध है जो कि तुंगभद्रा नदी पर है। कृष्णा राज सागर बांध है जो कि कावेरी नदी पर है। उसके बाद हम बात करते हैं केरल की। केरल में पेरम्बीकुलम बांध है जो कि पेरम्बीकुलम नदी पर है। इडुक्की बांध है जो कि पेरियार नदी पर है। इसके बाद हम आगे बात करते हैं मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश में बाण सागर बांध है जो कि सोन नदी पर है। गांधी सागर बांध जो कि चंबल नदी पर है। फिर हम महाराष्ट्र की बात करते हैं। महाराष्ट्र में कोयना बांध है, कोयना नदी पर। तेलंगाना की बात करते हैं। तेलंगाना में प्यारे साथियों निजाम सागर बांध है जो कि मंजीरा नदी पर है। ओडिशा की बात करते हैं, ओडिशा में इंद्रावती बांध है जो कि इंद्रावती नदी पर है। हीराकुंड बांध जो कि महानदी पर है। अब हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। उत्तर प्रदेश में प्यारे साथियों रिहंद बांध है जिसको गोविंद वल्लभ पंत सागर बांध कहते हैं जो कि रिहंद नदी पर है। उसके बाद हम बात करते हैं उत्तराखंड के बारे में। उत्तराखंड में प्यारे साथियों टिहरी बांध है जो कि गोदावरी सॉरी भागीरथी नदी पर है। धौली गंगा बांध है जो कि धौली गंगा नदी पर है। टिहरी बांध भागीरथी नदी पर है, धौली गंगा बांध धौली गंगा नदी पर है उत्तराखंड में। तो यह है प्यारे साथियों भारत के कुछ प्रमुख बांध जहां से क्वेश्चन बनता रहता है। तो हमने बांध भी याद कर लिया, वो कौन सी नदी पर है ये भी याद कर लिया, और वो कौन से राज्य में ये भी हमने यहाँ पर पढ़ लिया। प्यारे साथियों इस तरीके का डिस्क्रिप्शन है हमारी प्रीवियस ईयर पेपर की बुक में। तैयार होने में थोड़ा समय लग रहा है, लेकिन बहुत ही गजब तरीके से तैयार हो रही है। इसी तरीके से मैं जो तेरह टीचरों के नोट्सों को मिलाकर नोट्स तैयार कर रहा हूँ ना, वो इनसे भी कहीं ज़्यादा शानदार तरीके से तैयार कर रहा हूँ। जब हम काम, कोई भी काम बहुत ही अच्छे तरीके से करते हैं, वो टाइम मांगता है। क्या मांगता है? टाइम मांगता है।
अब जो फिलहाल में मैं नोट्स तैयार कर रहा हूँ तेरह टीचरों के नोट्स को मिलाकर, प्यारे साथियों एक पेज लिखने में, कहीं कहीं पर एक पेज लिखने में एक घंटा लग जाता है। एक पेज लिखने में एक घंटा, वो भी हैंड रिटन पेज की बात बता रहा हूँ। यदि हम उसको टाइपिंग करवाएंगे तो आधा पेज भी नहीं बन पाएगा। <clears throat> निम्नलिखित में से किस बंदरगाह के पास लोहे अयस्क के निर्यात हेतु एक बाह्य पोताश्रय है? कोलकाता, मुंबई, विशाखापट्टनम और कोचीन। बताओ निम्नलिखित में से किस बंदरगाह के पास लोहे अयस्क के निर्यात के लिए एक बाह्य पोताश्रय है? कोलकाता के पास, मुंबई के पास, विशाखापट्टनम के पास या कोचीन के पास? तो प्यारे साथियों यहां पर सही आंसर है विशाखापट्टनम। अब देखो, कांडला बंदरगाह भारत का सबसे पहला मुक्त व्यापार क्षेत्र है। यह कांडला नदी पर है, यह एक ज्वारीय बंदरगाह है। पहली बात, कांडला बंदरगाह भारत का सबसे पहला मुक्त व्यापार क्षेत्र है। यह कांडला नदी पर है और यह एक ज्वारीय बंदरगाह है। तीन क्वेश्चन तैयार एक लाइन से। मुर्मगांव बंदरगाह ईरान को लोहे अयस्क का निर्यात करता है, ठीक है। पारादीप बंदरगाह से झारखंड एवं ओडिशा का लोहे अयस्क जापान को निर्यात किया जाता है। पारादीप बंदरगाह प्यारे साथियों कहाँ पर है? उड़ीसा में है। पारादीप बंदरगाह के द्वारा झारखंड और ओडिशा का जो लोहा है उसको जापान के लिए निर्यात किया जाता है। कोची बंदरगाह से मसाले एवं नमक का निर्यात किया जाता है। जो कोची बंदरगाह केरल में, उससे प्यारे साथियों मसाले और नमक का निर्यात किया जाता है। मंगलोर बंदरगाह प्यारे साथियों लोहे अयस्क का निर्यात करता है। पारादीप बंदरगाह के द्वारा लोहा और एल्यूमिनियम का निर्यात किया जाता है। विशाखापट्टनम जापान को लोहे अयस्क का निर्यात करता है। तो यहाँ से हमारे वो दस बारह क्वेश्चन तैयार हो गए कम से कम। इन सभी को आप अच्छे से याद करना, क्वेश्चन बनने का पूरा पूरा चांस रहेगा। अब फिर आपको यहाँ से मिलान करना है। मसाई, भील, बुशमैन और कुकी, ये चार जनजातियां हैं। अब ये चारों की चारों जनजातियां कहाँ कहाँ पर रहती हैं? अफ्रीका घास के मैदान में रहती हैं, उत्तरी पूर्वी भारत में रहती हैं, कालाहारी मरुस्थल में रहती हैं या राजस्थान में रहती हैं। अब आपको इनको मिलान करना है कि कौन सा किसके साथ सुमेलित है। ये वाला जो क्वेश्चन है प्यारे साथियों जून 2010 में आया था। अब हम एक साथ पढ़ते हैं भारत की जो प्रमुख जनजातियां उनके बारे में और वो जनजातियां कहाँ कहाँ पर रहती हैं इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करें प्यारे साथियों, तीन जनजाति, एक का नाम है गुज्जर, दूसरा है बकरवाल और तीसरी है गद्दी जो कि जम्मू कश्मीर में रहती है। चांबका जो चांगपा जनजाति है प्यारे साथियों वो लद्दाख में रहती है। गद्दी हिमाचल प्रदेश में रहती है। थारू, बुक्सा, जौनसारी, भोटिया ये उत्तराखंड में रहती है। गोंड, खरवार, बेगा, जौनसारी, बुक्सा ये उत्तर प्रदेश में रहती है। संथाल, मुंडा, हो ये झारखंड में रहती है। गोंड जनजाति छत्तीसगढ़ में रहती है। इसके अलावा प्यारे साथियों जो दुबला या दुबला जनजाति है वो दमन द्वीप में रहती है। लुसाई और चकमा जनजाति मिजोरम में रहती है। नागा कोन्याक सीमा नागालैंड में रहती है। गारो खासी जयंतीता जयंतिया, गारो खासी जयंतिया ये मेघालय में रहती है। भोटिया और लेप्चा ये सिक्किम में रहती है। भोटिया और लेप्चा कहाँ पर रहती है? सिक्किम में रहती है। गलोंग अरुणाचल प्रदेश में रहती है। तांगखुल मणिपुर में रहती है। मलयाली तमिलनाडु में रहती है। चेचू तेलंगाना में रहती है। सोमपेन, जारवा, निकोबारी, अंडमानी ये प्यारे साथियों अंडमान और निकोबार में रहती हैं। ठीक है, अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आया होगा कि सर यहाँ पर जैसे जो गद्दी जनजाति है वो जम्मू कश्मीर में भी है और हिमाचल प्रदेश में भी है, जौनसारी है जो उत्तराखंड में भी है और उत्तर प्रदेश में भी है। तो यहाँ पर देखो जो गद्दी जनजाति है वो रियल में हिमाचल प्रदेश में भी रहती है और जम्मू कश्मीर में भी रहती है, जौनसारी उत्तराखंड में भी रहती है, उत्तर प्रदेश में भी रहती है। अब यदि क्वेश्चन बनेगा ना तो प्यारे साथियों ध्यान रखना, यदि जौनसारी से क्वेश्चन बनता है तो या तो यूपी आएगा या उत्तराखंड आएगा, दोनों नहीं आएंगे एक साथ कभी भी। गद्दी से क्वेश्चन बनता है या तो जम्मू कश्मीर आएगा या हिमाचल प्रदेश आएगा, दोनों कभी एक साथ नहीं आएंगे। अब अगला क्वेश्चन देखो, जलप्रपात और नदियां। चूलिया जलप्रपात है, शिव सुंदरम जलप्रपात है, भेड़ाघाट जलप्रपात है और मुंडरू जलप्रपात है। नदियों का नाम है जैसे नर्मदा है, चंबल है, कावेरी है और स्वर्णरेखा है। अब आपको मिलान करना है कि कौन सा जलप्रपात है, कौन सी नदी पर है। बहुत इंटरेस्टिंग टाइप का क्वेश्चन है और यहाँ से क्वेश्चन बनने का पूरा पॉसिबिलिटी है। तो प्यारे साथियों देखो, ये वाला जो क्वेश्चन है जून 2010 में आया था। कब आया था? जून 2010 में आया था। अब यहाँ हम बात करते हैं भारत के प्रमुख जलप्रपातों के बारे में। देखो जोग प्रपात, जिसको हम गरसप्पा जलप्रपात भी कहते हैं, महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहते हैं। जोग बोल दो चाहे गरसप्पा बोल दो और चाहे महात्मा गांधी बोल दो, बात एक ही है प्यारे साथियों। जोग जलप्रपात को ही गरसप्पा जलप्रपात बोलते हैं, इसी को महात्मा गांधी जलप्रपात बोलते हैं। और प्यारे साथियों जो जोग, गरसप्पा या महात्मा गांधी जलप्रपात है वो शरावती नदी पर कर्नाटक में है। शिव सुंदरम जलप्रपात है जो कावेरी नदी पर कर्नाटक में है। धुआंधार जलप्रपात है जो नर्मदा नदी पर मध्य प्रदेश में है। चूलिया जलप्रपात चंबल नदी पर राजस्थान में है। हुंडरू जलप्रपात स्वर्णरेखा नदी पर झारखंड में है। इसके अलावा प्यारे साथियों दुग्ध सागर जलप्रपात मांडवी नदी पर गोवा में है। चित्रकूट जलप्रपात इंद्रावती नदी पर छत्तीसगढ़ में है। कपिलधारा जलप्रपात नर्मदा नदी पर मध्य प्रदेश में है।
पंद्रह बीस क्वेश्चन तैयार हो गए आपके कि कौन सा, ये सारे के सारे जलप्रपात और भी बहुत सारे जलप्रपात हैं, लेकिन वो ऐसे जलप्रपात है जहाँ से आज तक कभी क्वेश्चन बना ही नहीं है और वहाँ से क्वेश्चन बनने की पॉसिबिलिटी भी नहीं है। ऐसे तो हमारे पास में सिलीसेढ़ झील है, सिलीसेढ़ झील के पास में गोरखनाथ का मंदिर है, उस गोरखनाथ के मंदिर में भी एक छोटा सा जलप्रपात बहता है जिसको गोरख जलप्रपात बोलते हैं। ऐसे पता नहीं कितने जलप्रपात हैं। यदि हम साउथ की बात करें, साउथ की क्या हर एक नदी पर छोटे छोटे बहुत सारे जलप्रपात होते हैं, कितनों को याद करोगे? हमें वो याद करना है जहां से क्वेश्चन बनने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। अब देखो अगला क्वेश्चन, गोंड का मुख्य व्यवसाय क्या है? जो गोंडो जनजाति है इसका मुख्य व्यवसाय क्या है? गोंडो जनजाति मुख्यतः क्या काम करती है? भोजन एकत्रित करने का काम करती है, वानिकी का काम करती है, आखेट का काम करती है या खेती का काम करती है? अब आपको पता होगा तभी तो क्वेश्चन ठीक करोगे आप यहाँ से। तो प्यारे साथियों, जो गोंडो जनजाति है इसका मुख्य व्यवसाय है खेती करना, और ये जून 2012 में आया हुआ क्वेश्चन है। अब देखो, देखो जो नागा जनजाति है, अब ये जनजातियां कहाँ रहती है? नागा कहाँ रहती है, खासी कहाँ रहती है, गोंड कहाँ रहती है, थारू कहाँ रहती है, खरिया कहाँ रहती है, इनको मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किया क्योंकि एक ऐसा ही क्वेश्चन बना था जनजाति का। अब भी थोड़ी देर पहले मैंने पढ़ाया था आपको जनजातियों का, जहां पर मैंने बताया था कुछ प्रमुख प्रमुख जनजातियां जो कौन से राज्य में रहती हैं। तो कौन सी जनजाति कौन से राज्य में रहती है ये आपके पिछले वाले क्वेश्चन से क्लियर हो गए। इस वाले क्वेश्चन से आपका ये क्लियर हो जाएगा कि ये जनजातियां व्यवसाय क्या-क्या करती हैं। तो नागा जनजाति प्यारे साथियों मुख्यतः आखेट का काम करती है। नागा जनजाति के लोग होते हैं वो आखेट करते हैं, शिकार करते हैं, जानवर को मारते हैं, अपना पेट भरते हैं। खासी जनजाति ये सीढ़ीदार खेती करती है। अब खासी जनजाति है वो प्यारे साथियों सीढ़ीनुमा खेती करती है। सीढ़ीनुमा में स्पेशली चाय की खेती की जाती है ज्यादातर। गोंड जनजाति, अब प्यारे साथियों गोंड जनजाति के द्वारा दीपा और पेंडा जैसी स्थानांतरित कृषि की जाती है। जो गोंड जनजाति है, गोंड जनजाति के द्वारा प्यारे साथियों दीपा और पेंडा जैसी स्थानांतरित कृषि की जाती है। अब ये दीपा और पेंडा है क्या? प्यारे साथियों जो स्थानांतरित कृषि है उसको अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। तो स्थानांतरित कृषि को प्यारे साथियों दीपा और पेंडा नाम से जाना जाता है। थारू जनजाति का मुख्य व्यवसाय कृषि है। जो थारू जनजाति है वो मुख्यतः कृषि का काम करती है। इसके अलावा यदि हम बात करें खरिया जनजाति के बारे में, खरिया जनजाति का जो मुख्य व्यवसाय है झूम कृषि है, आखेट करना है और मछली पकड़ना है। जो खरिया जनजाति है वो झूम कृषि करती है। अब झूम कृषि क्या है? वो स्थानांतरित कृषि का एक नाम है। आखेट का काम करती है, मछली पकड़ने का काम करती है। टोडा जनजाति जीविका निर्वाह के लिए मुख्यतः पशु चारण करती है, स्पेशली भैंस पालते हैं ये लोग। टोडा जनजाति के जो लोग हैं अपना जीवन जीने के लिए प्यारे साथियों क्या करते हैं? पशु चारण करते हैं। और पशु चारण में भी ये प्यारे साथियों स्पेशली तरीके से भैंस पालते हैं। और इनका एक सबसे अलग चीज और है, टोडा जनजाति है जो तमिलनाडु की जो नीलगिरी पहाड़ी है वहां पर निवास करती है ये, और ये भैंस पालते हैं। अब अपन भैंस क्यों पालते हैं? दूध के लिए पालते हैं, दूध पी लेंगे भाई। और इन लोगों का सीन क्या है, यह भैंस दूध के लिए तो पालते हैं, साथ ही साथ ये खून के लिए भी पालते हैं। ये सुबह उठते ताजा रक्त का सेवन करते हैं। हम सुबह उठते क्या करते हैं? ताज़ा दूध का सेवन करते हैं। चलो भैंस का दूध निकालेंगे, ताज़ा ताज़ा दूध पियेंगे। या दूध तो पीते ही हैं, लेकिन ये ताज़ा रक्त का भी सेवन करते हैं। ये भैंस का ताज़ा खून निकालते हैं, फिर उसको पीते हैं। ये मुंडा जनजाति जीवन निर्वाह के लिए प्यारे साथियों स्थायी कृषि करती है। ओरावा या उरावा जय जनजाति है, वो स्थायी कृषि करती है। ठीक है, तो ये जो प्रमुख कुछ जनजाति हैं और इनके ये व्यवसाय हैं जो आपको अच्छे से याद करना है। ठीक है, अब हम बात करते हैं अगला क्वेश्चन, कुल्टी, बर्नरपुर तथा हीरापुर में लोहा एवं इस्पात संयंत्रों को एक में सम्मिलित किया गया है, जिसका नाम क्या है? भाई कुल्टी, बर्नरपुर तथा हीरापुर में लोहा एवं इस्पात संयंत्रों को एक में ही मिला दिया गया, तो उस उद्योग का क्या नाम है जिसमें कुल्टी, बर्नरपुर और हीरापुर को मिलाया गया है? तो प्यारे साथियों उसका नाम है भारतीय लोहा एवं इस्पात कंपनी। भारतीय लोहा इस्पात कंपनी है जिसमें कुल्टी, बर्नरपुर और हीरापुर के जो लोहा इस्पात संयंत्र थे उनको मिला दिया गया था। अब हम इसके बारे में डिटेल से पढ़ लेते हैं। जून 2012 में आया हुआ क्वेश्चन है ये। भारत में देश का पहला लोहा इस्पात उद्योग प्यारे साथियों अठारह में कुल्टी, आसनसोल, पश्चिमी बंगाल में बंगाल आयरन वर्कर्स के नाम से स्थापित किया गया था। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि भारत में देश का पहला लोहा उद्योग प्यारे साथियों, भारत में देश का पहला लोहा उद्योग कारखाना अठारह में कुल्टी, कुल्टी कहां पर है? आसनसोल में। आसनसोल कहां पर है? वेस्ट बंग, वेस्ट बंगाल में है। तो भारत का पहला लोहा उद्योग प्यारे साथियों अठारह में कुल्टी, आसनसोल, पश्चिमी बंगाल में बंगाल आयरन वर्कर्स के नाम से स्थापित किया गया। फंड की कमी होने की वजह से जिसे बाद में बंद कर दिया गया। बड़े पैमाने पर देश का पहला कारखाना 1907 में जमशेदजी टाटा द्वारा बिहार के साकची में स्थापित किया गया था। बड़े पैमाने पर प्यारे साथियों देश का जो पहला कारखाना था वो 1907 में जमशेदजी टाटा के द्वारा बिहार के साकची में स्थापित किया गया था। भारतीय लोहा इस्पात कारखाने की स्थापना, अब जो भारतीय लोहा इस्पात कारखाना है इसकी स्थापना 1918 में पश्चिमी बंगाल के हीरापुर नामक स्थान पर की गई थी, जिससे सन 1922 में उत्पादन शुरू कर दिया था। तो भारतीय लोहा इस्पात कारखाने की स्थापना प्यारे साथियों कब हुई? 1918 में। कहां पर हुई? वेस्ट बंगाल के हीरापुर में हुई, जिसने उत्पादन कब से शुरू किया? 1922 से शुरू किया। कुल्टी, हीरापुर और बर्नरपुर को बाद में इसी में मिला दिया गया था।
तो यहाँ से भी आपके बहुत सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए। अब हम बात करते हैं स्वैच्छिक बंध्याकरण जनसंख्या नीति किस पंचवर्षीय योजना में लागू की गई थी। स्वैच्छिक बंध्याकरण जनसंख्या नीति है वो कौन सी पंचवर्षीय परियोजना में या कौन सी पंचवर्षीय योजना में लागू की गई थी। अब प्यारे साथियों, पंचवर्षीय योजना से संबंधित क्वेश्चन बनता है तो मैं एक पीछे ऐसा ही पंचवर्षीय योजना से संबंधित क्वेश्चन आया था जिसमें मैंने सभी के सभी पंचवर्षीय पंचवर्षीय योजनाओं में जो महत्वपूर्ण काम किए गए थे उनको एक साथ लिख दिया है, तो उससे आप कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। वहां लिख दिया मैंने, उससे आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे अच्छे तरीके से। अब देखो यहां पर देखते हैं, जून 2012 में आया हुआ क्वेश्चन है, स्वैच्छिक बंध्याकरण जनसंख्या नीति को दूसरी पंचवर्षीय योजना 1956 से 61 में लागू किया गया था। दूसरी पंचवर्षीय योजना कब थी? 1956 से इकसठ के बीच में थी, क्योंकि जो पहली पंचवर्षीय योजना थी वो उन्नीस सौ इक्यावन से 1955 तक थी, ठीक है। तो स्वैच्छिक बंध्याकरण जनसंख्या नीति को दूसरी पंचवर्षीय योजना जो कि 1956 से इकसठ के बीच में थी उसमें लागू किया गया था। यह नीति माल्थस के जनसंख्या वृद्धि सिद्धांत पर आधारित है। प्यारे साथियों, ये जो जनसंख्या नीति है वो माल्थस के जनसंख्या वृद्धि के सिद्धांत पर आधारित है। इस नीति के तहत जो स्वैच्छिक बंध्याकरण जनसंख्या नीति है, इस नीति के तहत नैतिक नियंत्रण, स्वैच्छिक निरोध, संयमित विवाहित जीवन, संयमित विवाहित जीवन, विवाह न्यूनतम उम्र में वृद्धि, विवाह से निवृत्ति आदि विषयों पर जोर दिया गया था। जो स्वैच्छिक बंध्याकरण जनसंख्या नीति थी जो दूसरी पंचवर्षीय योजना में लागू की गई थी, जो कि माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत पर आधारित है, इसमें प्यारे साथी कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट थे जिनके ऊपर स्पेशली फोकस किया गया था ताकि जनसंख्या के ऊपर कंट्रोल किया जा सके। यहां तक का सब कुछ समझ में आ गया होगा और क्वेश्चन यहीं से बनेगा प्यारे साथियों, पूरा पूरा चांस है यहां से क्वेश्चन बनने का। अब हम आगे बात करते हैं, देखो बहुत शानदार वाला क्वेश्चन है। भारत में कई जूट मिलें स्वतंत्रता के पश्चात बंद हो गई थी। भारत में बहुत सारी जूट की मिलें थी जो स्वतंत्रता के बाद बंद हो गई थी। कच्चे माल की अत्यधिक कमी है और जूट माल के लिए विदेशी मांग में भी ज्यादा गिरावट हुई है। ये कथन कारण टाइप का क्वेश्चन है जिसको हम अभिकथन और कारण टाइप का क्वेश्चन बोलेंगे। इसमें ये चार ऑप्शन आपके पास, ए और आर दोनों सही हैं, आर ए का सही स्पष्टीकरण है, ए और आर दोनों सही है किंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है, ए सही है परंतु आर गलत है और ए गलत है परंतु आर सही है। इस टाइप का क्वेश्चन है ये। अब हम इसको सोल्व करने की कोशिश करते हैं। देखो प्यारे साथियों, दिसंबर 2011 में आया हुआ क्वेश्चन बहुत गजब का क्वेश्चन है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भारत में जूट का पहला कारखाना अठारह सौ उनसठ में कोलकाता के समीप रिसरा में लगाया गया था।
ध्यान रखना, भारत का पहला जूट का कारखाना कहां पर लगाया गया? कोलकाता के समीप रिसरा में लगाया गया था अठारह में। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारत विभाजन में सर्वाधिक प्रभावित होने वाला उद्योग जूट उद्योग था। जब स्वतंत्र हुआ भारत, भारत का विभाजन हो गया पाकिस्तान में और भारत के रूप में, तो यही जूट उद्योग एकमात्र ऐसा उद्योग था जिसको भारत विभाजन का सबसे बड़ा नुकसान उठाना पड़ा था। शुद्ध कच्चा माल होने के कारण जूट उद्योग के कारखाने की स्थापना जूट उत्पादक क्षेत्रों में ही की जा सकती है। भाई जो जूट उद्योग है ना, इसमें शुद्ध कच्चे माल का प्रयोग किया जाता है। इसका जो कच्चा माल होता है बिल्कुल शुद्ध होता है। अब शुद्ध कच्चा माल क्या होता है ये मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं, यहाँ पर बार बार पढ़ाने की जरूरत नहीं है, ये मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं कि शुद्ध कच्चा माल क्या होता है। शुद्ध कच्चा माल उस कच्चे माल को कहते हैं जिसमें कच्चे माल के वजन और तैयार माल के वजन के बीच में बहुत बड़ा अंतर नहीं होता। जितना कच्चा माल होता है लगभग उससे उतना ही माल तैयार हो जाता है, तो उसको हम क्या कहेंगे, शुद्ध कच्चा माल कहेंगे। अब हम आगे अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र अरब सागर शाखा की मानसून धारा, सॉरी मानसून द्वारा प्रभावित नहीं होता? निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र अरब सागर शाखा की मानसून द्वारा प्रभावित नहीं होता? पश्चिम घाट है, दक्षिण पठार है, मध्य प्रदेश है, पंजाब का मैदान है। और प्यारे साथियों, यहाँ पर NET JRF के लिए, कॉलेज लेक्चर के लिए, स्कूल लेक्चर के लिए ज्योग्राफी के पेड बैच चलते हैं। यदि आप ज्योग्राफी के फुल डिटेल वाले, बहुत ही शानदार वाले, स्मार्ट कंटेंट वाले यदि आप नोट्स चाहते हो, बैच चाहते हो, क्लासेस चाहते हो, कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहते हो, तो आप ओवरऑल बैच ले सकते हैं प्यारे साथियों। तो पंजाब का मैदान है जो अरब सागर के मानसून के द्वारा प्रभावित नहीं होता है। दो जून 2012 का क्वेश्चन है। अरब सागर के मानसून पश्चिम घाट से टकराकर केरल के मालाबार तट पर जून से लेकर सितंबर तक मूसलाधार बरसात करते हैं। पहली पॉइंट कि जो अरब सागर के मानसून है वो पश्चिमी घाट से टकराते हैं। पश्चिमी घाट से टकराने के कारण केरल के मालाबार तट पर जून से लेकर सितंबर तक बहुत ही जबरदस्त तरीके की मूसलाधार बरसात करते हैं। वहीं इस समय तमिलनाडु के कोरोमंडल तट पर बिल्कुल सूखा रहता है। प्यारे साथियों, जो अरब सागर के मानसून है, अरब सागर के मानसून है जो इस साइड से आएंगे और ये जो पश्चिमी घाट है इससे टकराएंगे, इससे टकरा कर प्यारे साथियों ये केरल का जो मालाबार तट है उस पर जून से लेकर सितंबर तक जबरदस्त तरीके से बरसात करेंगे। इसी समय प्यारे साथियों जो तमिलनाडु का कोरोमंडल तट है ना, उस पर जमकर सूखा पड़ता है, बिल्कुल भी बरसात नहीं होती है।
अरब सागर शाखा राजस्थान में इसलिए वर्षा नहीं कर पाती क्योंकि ये हवाएं अरावली पर्वत से टकराने की अपेक्षाएं अरावली पर्वत के समानांतर निकल जाती हैं। प्यारे साथियों, अरब सागर का जो मानसून है इसके द्वारा राजस्थान में वर्षा इस वजह से नहीं हो पाती क्योंकि ये अरब सागर के जो मानसून है अरावली पर्वतमाला से टकरा नहीं थे, टकराते नहीं बल्कि इसके समानांतर ही बह जाते हैं। अब अरब सागर के मानसून अरावली पर्वतमाला से टकराते क्यों नहीं है? क्योंकि जो अरब सागर के मानसून की जो डायरेक्शन है और अरावली पर्वतमाला की जो डायरेक्शन है वो एक दूसरे से मिलती जुलती है, बिल्कुल समानांतर है, इसलिए ये ऐसे कैसे निकल जाते हैं। जैसे अरावली पर्वतमाला भी ऐसे और ये मानसून भी ऐसे चलते हैं, तो इसलिए बिल्कुल ऐसे कैसे बहकर निकल जाते हैं। अगला क्वेश्चन, हिमालय का ज्यादा चौड़ा हिस्सा स्थित है हिमाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में या नागालैंड में? प्यारे साथियों, यहाँ पर सही आंसर है जम्मू कश्मीर। जून 2012 का क्वेश्चन है। हिमालय पर्वत की लंबाई, हिमालय पर्वत की जो लंबाई है पश्चिम से पूर्व लगभग 2500 किलोमीटर है। हिमालय पर्वत प्यारे साथियों पश्चिम से पूर्व के बीच में 2500 किलोमीटर लंबा है तथा उत्तर से दक्षिण की ओर इसकी जो चौड़ाई है वो 160 से 400 किलोमीटर है। समुद्र तल से इसकी जो औसत ऊंचाई है वो 6000 मीटर है। यह पर्वत श्रृंखला पश्चिम की ओर 400 किलोमीटर तथा पूर्व की ओर 160 किलोमीटर चौड़ा है। प्यारे साथियों ध्यान रखना, जो अरावली पर्वतमाला है वो पश्चिम की ओर 400 किलोमीटर चौड़ा है, वहीं पूर्व की ओर 160 किलोमीटर चौड़ा है, जबकि इसकी ऊंचाई पूर्व से ज्यादा एवं पश्चिम में कम है। ध्यान रखना, बहुत अलग ट्विस्ट है कि जो अरावली सॉरी हिमालय पर्वत है वो पश्चिम में 400 किलोमीटर चौड़ा है, वहीं पूर्व में 160 किलोमीटर चौड़ा है, जबकि इसकी जो ऊंचाई है हिमालय पर्वत है वो पूर्व में अधिक ऊंचा है और पश्चिम में कम ऊंचा है। समझ में आ गई ये बात? आगे हम बात करते हैं भारत के, भारत के उपमहाद्वीप में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों द्वारा प्राय प्रभावित क्षेत्र कौन सा है? भारत में जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात आते हैं, तो भारत में जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात आते हैं इनसे प्यारे साथियों कौन सा क्षेत्र जो सबसे ज्यादा प्रभावित होता है? गुजरात का तट है, कोरोमंडल तट है, कोंकण तट है या मालाबार तट है? बताओ यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? तो कोरोमंडल तट है। अब समझना प्यारे साथियों, भारत में अधिकांश, अब यहां से एक बार और क्वेश्चन बन चुका है, एक बार और क्वेश्चन बन चुका है जहां पर मैंने एक्सप्लेन किया था कि जब भी उष्णकटिबंधीय चक्रवात आते हैं तो उनसे पूर्वी घाट ही ज्यादा क्यों प्रभावित होता है, पश्चिमी घाट क्यों नहीं प्रभावित होता है। ये मैंने वहां पर एक्सप्लेन कर दिया, इसलिए इस बात को मैं यहां पर एक्सप्लेन नहीं कर रहा, क्योंकि हर एक क्वेश्चन में प्यारे साथियों आपको एक यूनिक कंटेंट मिलेगा, रिपीटेड कंटेंट नहीं मिलेगा आपको प्यारे साथियों, ये ध्यान रखना। इस बुक की सबसे खास बात यही है। भारत में अधिकांश उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का प्रवेश पूर्वी तट से होता है। भारत में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से कोरोमंडल तट ज्यादा प्रभावित तो होता है। अब यहाँ पर हम कुछ नया सीखते हैं। देखो, भारत के प्रमुख तट, उत्तरी सरकार तट गंगा के डेल्टा से लेकर कृष्णा के डेल्टा। भाई गंगा के डेल्टा से कृष्णा के जो, कृष्णा नदी का जो डेल्टा है, गंगा नदी के डेल्टा से लेकर कृष्णा नदी का डेल्टे के बीच का जो भाग है उसे हम उत्तरी सरकार तट बोलते हैं। कोरोमंडल तट, कृष्णा नदी के डेल्टा से लेकर प्यारे साथियों कन्याकुमारी के बीच का जो क्षेत्र उसको हम कोरोमंडल तट बोलते हैं। सौराष्ट्र तट, सूरत से लेकर सौराष्ट्र तक का जो भाग है उसको हम सौराष्ट्र तट तट बोलते हैं। गोवा से लेकर सूरत तक का जो तट है प्यारे साथियों उसको हम कोंकण तट बोलते हैं। गोवा से कन्याकुमारी तक का जो तट है उसको हम प्यारे साथियों मालाबार तट बोलते हैं। तो सौराष्ट्र तट, कोंकण तट, मालाबार तट, उत्तरी सागर तट और कोरोमंडल तट, ये आपको समझ में आ गए होंगे। इनको आप याद कर लेना ये कहाँ से कहाँ तक फैले हुए हैं। भारत में लोहे अयस्क के कुल उत्पादन का पिचासी प्रतिशत किन राज्यों में आता है? भारत में जितना लोहे अयस्क उत्पादित होता है उसका पिचासी प्रतिशत कौन कौन से राज्य उत्पादित करते हैं? झारखंड का या उड़ीसा, बिहार, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, उड़ीसा या फिर कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। क्वेश्चन का आंसर तो बहुत गजब का क्वेश्चन है प्यारे साथियों। देखो जून 2012 का क्वेश्चन है, इसका सही आंसर कर्नाटक उड़ीसा है। भारत का 99% से अधिक लोहे अयस्क का उत्पादन कर्नाटक, ओडिशा, छत्तीसगढ़, गोवा, झारखंड और राजस्थान के द्वारा किया जाता है। भारत का 99% से अधिक लोहे अयस्क का उत्पादन प्यारे साथियों कर्नाटक, ओडिशा, छत्तीसगढ़, गोवा, झारखंड, राजस्थान के द्वारा किया जाता है। भारत में लोहे अयस्क उत्पादन की प्रमुख तीन पेटियां हैं, ठीक है। भारत में लोहे अयस्क उत्पादन की तीन प्रमुख पेटी हैं। पहली पेटी है उड़ीसा झारखंड पेटी, दूसरी है दुर्ग बस्तर चंद्रपुर पेटी और तीसरी है प्यारे साथियों बेलारी, चित्रदुर्ग, चिकमंगलूर और तुमकुर पेटी। तो भारत में लोहे अयस्क उत्पादन के लिए प्यारे साथियों तीन प्रमुख पेटी हैं, जिसमें पहली पेटी है उड़ीसा झारखंड पेटी, दूसरी है दुर्ग बस्तर चंद्रपुर पेटी और तीसरी है बेलारी, चित्रदुर्ग और चिकमंगलूर तुमकुर पेटी। ठीक है, तो इस तरीके से प्यारे साथियों यहाँ पर हमने 20 क्वेश्चनों को सोल्व किया, 20 पेज के हैं और आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। बहुत कुछ आपको क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों के साथ बहुत कुछ आपको नया सीखने को मिला होगा। और हम बिल्कुल इसी तरीके से अब रेगुलर एग्जाम होगा तब तक आपको प्रीवियस ईयर पेपर सारे के सारे सोल्व करवा देंगे। और आज की तो हमने थोड़ी छोटी क्लास ली है, कल से हम बहुत सारे क्वेश्चन सोल्व करवाएंगे। आज तो एक ट्रायल था कि हम इस तरीके के क्वेश्चन सोल्व करवाने वाले हैं। और ठीक है, और मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाता रहूँगा। तो बहुत बहुत, और बाकी आप फीडबैक देना कि ये क्वेश्चन कैसे लगे, डिस्क्रिप्शन कैसे लगा लगा तो प्लीज़ फीडबैक ज़रूर देना। और बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों, फिर मिलते हैं हम कल वाली क्लास में पूरे मोटिवेशन के साथ, पूरे डेडिकेशन के साथ।